हाँ जी, लेक्चर स्टार्ट करते हैं अपना। engineering पढ़ रहे थे, engineering में इम्प्लीमेंट्स पढ़ रहे थे सारे, प्राइमरी टिलेज और सेकेंडरी टिलेज के इम्प्लीमेंट्स कंप्लीट कर चुके हैं। आज बात करते हैं Sowing Implements के बारे में। तो Sowing के काम में आने वाले इम्प्लीमेंट्स की बात करेंगे। उससे पहले ये जानना जरूरी है कि Sowing क्या होती है। हालांकि Sowing क्या होती है और Sowing मेथड्स कौन कौन से होते हैं वो हमारे सिलेबस का हिस्सा नहीं है, लेकिन फिर भी हमें एक ब्रीफ थोड़ा सा नॉलेज होना चाहिए उसके बारे में। तो Sowing या फिर seeding की बात करें, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान रखना कि Sowing में केवल बीज नहीं आता, प्लांटिंग मटेरियल भी कोई सीड ही माना जाता है। ध्यान रखना यहाँ पे कि जो प्लांटिंग मटेरियल होगा उसको भी क्या माना जाएगा, सीड ही माना जाएगा। आ, इस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम चले जाएंगे फिजियोलॉजी वगैरह में फिर तो नहीं माना जाएगा, फिर तो सीड की डेफिनेशन ही अलग रहती है, आप सारे लोग अच्छे तरीके से जानते हो। लेकिन यहाँ पे अगर मैं आलू लगा रहा हूँ तो आलू के Sowing के लिए क्या यूज करते हैं, बीज का प्रयोग नहीं करते, आलू की बुवाई के लिए प्रयोग करते हैं आलू के ट्यूबर का। तो उसको भी मैं सीड ही मानूंगा यहाँ पे, ध्यान रखना। हालांकि उसे सीड कहना पूरी तरीके से ठीक नहीं है, लेकिन इस सब्जेक्ट में और इस जगह पे उसे सीड कहना ठीक है। होपफुली आप समझ गए हो, ठीक है। तो Sowing या फिर seeding की बात करूंगा तो ये क्या है, ये एक कला है बीजों को प्लेस करने की मृदा में, ठीक है। इस तरीके से बीजों को मृदा में स्थापित करने की, जिससे क्या हो सके, उनके अंदर अच्छा अंकुरण हो सके। बात समझ में आई? इसे क्या कहते हैं, Sowing कहते हैं या फिर seeding कह देंगे। अगर मैं बात करूंगा कि एक परफेक्ट seeding के अंदर किन किन चीजों के बारे में ध्यान रखेंगे, तो सबसे पहली चीज ध्यान रखेंगे correct amount of seed per unit area, यानी प्रति इकाई क्षेत्रफल में उचित मात्रा में बीज, ठीक है। अब ऐसा नहीं होगा जैसे आप बात करते हो एग्रोनॉमी पढ़ते हो आप, तो एग्रोनॉमी में हर क्रॉप में आप बात करते हो कि इसकी सीड रेट इतनी है जी, इसकी सीड रेट उतनी है, ठीक है। तो आप बीज दर के हिसाब से ही बीज डालते हो, ऐसा नहीं कि अपनी मर्जी से डाल दिया, कभी मन किया थोड़ा डाल दिया, कभी मन किया तो ज्यादा डाल दिया। पर्टिकुलर क्रॉप का पर्टिकुलर seeding मेथड के अकॉर्डिंग, जैसे वीट के बारे में अगर मैं बात करूं तो वीट में अगर आप ब्रॉडकास्टिंग कर रहे हो तो आपको बीस पच्चीस किलो बीज एक्स्ट्रा डालना पड़ता है, ठीक है। लेकिन वही बीज में आप वीट की आप क्या कर रहे हो, आप नॉर्मल Sowing कर रहे हो वीट की, तो सौ किलोग्राम पर हेक्टेयर में आपका काम चल जाएगा। अगर डिबलर से कर रहे हो तो वही आपका साठ से सत्तर किलोग्राम पर हेक्टेयर पर हेक्टेयर में काम चल जाएगा, ठीक है। तो ये इस तरीके से सीन रहेगा। परफेक्ट seeding के लिए करेक्ट अमाउंट ऑफ सीड, कि हमें निश्चित मात्रा में बीज की जरूरत पड़ेगी। अब ये सारी चीजें आगे आने वाली है, ध्यान रखना इन चीजों का। दूसरी चीज क्या बोली गई परफेक्ट seeding के लिए, करेक्ट डेप्थ, ठीक है, at which seed is placed into the soil, यानी मृदा में कितनी गहराई में बीज को मुझे स्थापित करना है, वो जो गहराई है वो क्या होनी चाहिए, निश्चित होनी चाहिए, एकदम सही होनी चाहिए। अब बात करेंगे वीट के केस में बात करते हैं। आपको पता है कि वीट में जो डेप्थ रखी जाती है वो जनरली तीन से लेकर के और पाँच सेंटीमीटर तक रखी जाती है। अब ये तीन से पाँच कैसे रखी जाती है, मोनो उसके कोटिलिडन की लेंथ पे डिपेंड करता है, ठीक है। अगर शॉर्ट कोटिलिडन वाला होगा तो क्या करेंगे, तीन सेंटीमीटर रखेंगे, लॉन्ग कोटिलिडन वाली वेराइटी होगी तो पाँच सेंटीमीटर तक लेंथ रख देंगे। सोयाबीन में बात करें तो वही तीन सेंटीमीटर के आसपास रहती है। और अगर मैं बाजरा के बारे में बोलना चाहूँ तो बाजरा में आधा सेंटीमीटर रहती है, ठीक है। तो ये अलग अलग क्रॉप के लिए अलग अलग रहती है, डेप्थ कितनी रखनी है हमें। और पर्टिकुलर क्रॉप की उतनी डेप्थ होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि हमने बीज को डाल दिया दस सेंटीमीटर या फिर एक फीट नीचे, वो गलत हो जाएगा। थर्ड उसके बारे में बात करें कि तीसरी चीज़ क्या है कि करेक्ट स्पेसिंग, कि हमें एक पौधे से दूसरे पौधे की अथवा एक कतार से दूसरी कतार की दूरी जो है वो निश्चित रखनी है। यानी Sowing में इन्होंने कहा कि सर आप तीन चीज़ों का ध्यान रखना। पहली चीज़ आप इस चीज़ का ध्यान रखना कि आप प्रति इकाई क्षेत्रफल में सही बीज का सही बीज की मात्रा का प्रयोग करें। दूसरा आप सही गहराई पे बीज को प्लेस करें, स्थापित करें। और तीसरी चीज़ कि उन दोनों के बीच में दूरी निश्चित बनाए रखें। ठीक है, ऐसा ना हो कि एक जगह पे आपने सौ बीज लगा दिए और एक जगह पे आपने दस बीज लगा दिए, ऐसा नहीं होना चाहिए। ओके, तो ये सारी चीज़ों को हम किस तरीके से मैनेज करते हैं, इनको काम में लेने के लिए कुछ इम्प्लीमेंट्स तैयार किए गए हैं हमारे द्वारा, तो वो सारे हम इस लेक्चर में स्टडी करने वाले हैं। दूसरी चीज़ मैं आपको एक और बता देता हूँ, Sowing के कुछ मेथड्स बता देता हूँ। Sowing के मेथड्स की बात करेंगे, जैसे ब्रॉडकास्टिंग हो गया, ठीक है, छिड़कना सीधा, उसके लिए किसी की जरूरत नहीं पड़ेगी, केवल हाथ से ही ब्रॉडकास्ट कर दिया जाएगा। ड्रिलिंग हो जाता है, उसके अलावा प्लांटिंग हो जाता है, ठीक है। वैसे तो ट्रांसप्लांटिंग और प्लांटिंग में भी डिफरेंस वाली चीज़ आ जाती है, लेकिन यहाँ पे अपने उन चीज़ों को कवर नहीं करेंगे। यहाँ पे केवल जनरली देखेंगे कि हाँ जी Sowing के ये कॉमन मेथड्स यूज किए जाते हैं और उन कॉमन मेथड्स में काम में आने वाले इम्प्लीमेंट्स ये होते हैं। ओके, तो सबसे पहले बात करते हैं अपने किसके बारे में, Seed drill के बारे में। ठीक है, तो Seed drill को बता देता हूँ मैं क्या होता है। Seed drill एक ऐसी मशीन होती है जो जो बीजों को क्या करती है, एक लंबी कतार के रूप में या फिर एक कंटिन्यूअस कतार के रूप में, कंटिन्यूअस फ्लो में क्या करेगी, सॉइल के अंदर इंसर्ट करती है, प्लेस करती है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये हुआ कि एक हो गया Seed drill मशीन और एक हो गया प्लांटर। तो प्लांटर क्या करेगा, प्लांटर उन्हें ऐसे नहीं करेगा कि यहाँ से लेकर के और यहाँ तक लगातार उन्होंने सारी जगह बीज डाल दिए। प्लांटर एक बीज यहाँ डाल दिया, फिर निश्चित जितनी उसमें स्पेसिंग हमने एडजस्ट कर रखी होगी उतनी स्पेसिंग के बाद में दूसरा बीज यहाँ डालेगा, फिर एक बीज यहाँ डालेगा, फिर एक बीज यहाँ डालेगा। इस तरीके से प्लांटर अपना काम करता है। ठीक है, जबकि Seed drill मशीन होगी वो क्या करेगी, एक कतार के रूप में क्या करेगी, बीज डालती चली जाएगी, सारी कतार में बीज को डाल रही है, एक चीज। ठीक है, दूसरी चीज के बारे में बात करेंगे तो इनकी जो दर होगी, यानी कि पूरी कतार के अंदर जो बीज डलने की दर होगी वो एक समान होगी। ऐसा नहीं होगा कि यहाँ पे बीज की मात्रा ज्यादा डल गई और यहाँ पे बीज की मात्रा कम डल गई, नहीं, वो एक समान रूप से बीज सारी जगह पे डलेगा। तीसरी चीज कि एक समान गहराई पे डलेगा। ठीक है, तो ये सारी बातें किसमें इंपॉर्टेंट फैक्टर पॉइंट ऑफ किसमें इंपॉर्टेंट रखती है, Seed drill मशीन में। ठीक है, बाकी आप सारी चीजें समझ जाओगे किस तरीके से काम करती है। अब कुछ कुछ Seed drill मशीन ऐसी भी होती है जो क्या करती है, सोइल को कवर भी कर देने का काम करती है। यानी उन्होंने क्या कर दिया, फरो का निर्माण भी कर दिया, उसके अंदर बीज भी डाल दिया और वो क्या कर दिया, उसे मिट्टी से ढक भी दिया बीजों को वापस। और कुछ Seed drill में ये मैकेनिज्म नहीं भी पाया जाता, लेकिन आजकल जो भी आ रही है उन सब में पाया जाता है, क्योंकि हमें ये चीज पता है कि वक्त के साथ साथ इम्प्रूव हो जाती है टेक्निक्स। ओके, तो कुछ फंक्शन की बात कर लेते हैं Seed drill मशीन के। तो सबसे पहला फंक्शन अगर देखा जाए टू कैरी the seeds, कि ये बीजों को क्या करती है, कैरी करती है, बीजों को संग्रहित करती है या स्टोर करने का काम करती है। दूसरा टू ओपन फरो, फरो का निर्माण करती है, फरो को खोलती, फरो का निर्माण करती है। फरो क्या चीज होती है आप अच्छे समझते हो, जो इसके बॉटम पार्ट में जो भी लगा रहेगा, ठीक है, वो शॉवल हो सकता है, वो शू हो सकता है, या फिर वो डिस्क हो सकती है। वो क्या करेंगे, सोइल में फरो का निर्माण करेगी यूनिफॉर्म डेप्थ पे। अब हमने फर हमने जो उसके बॉटम पार्ट है, जो शावल या शू है या फिर जो डिस्क है, उसको जित जितना गहराई पे, जितनी डेप्थ पे एडजस्ट कर रखा है, उसके अकॉर्डिंग क्या करेगी, उतनी ही डेप्थ पे वो क्या करेगी, एक फरो का निर्माण करेगी। उस फरो के अंदर क्या किया जाएगा, बीजों को डाला जाएगा। तो यहाँ पे एक वर्ड यूज किया गया है टू मीटर the seed. अब मीटर को अगर जनरली मैं यूज सोचूं कि मैं पढ़ ही नहीं रहा हूँ, ठीक है, मैं engineering नहीं पढ़ रहा, मेरे दिमाग में केवल किसी ने एक व्यक्ति आया और आकर के उसने एक वर्ड बोल दिया मीटर, तो मैं मीटर का मतलब क्या समझूंगा, मीटर का मतलब मैं समझूंगा माप। बात आई ना समझ में? मीटर तो माप ही होता है कि एक मीटर कपड़ा दे दीजिए जी, दो मीटर दूरी है इसकी, सौ मीटर दूरी है, तो मीटर क्या है, एक निश्चित माप है। ओके, तो उसी तरीके से यहाँ भी हम वही मतलब निकालेंगे कि हाँ जी एक निश्चित माप है, एक निश्चित मात्रा है कि कितनी मात्रा में बीज डालना है। ओके, अब ये जो चीज है वो आप आगे आके समझ जाओगे। नेक्स्ट बात करते हैं कि अब हम ठीक है कितना बीज डालना है वो चीज हमने फिक्स कर दी। फाइनली हम क्या करेंगे, इस बीज को जो फरो हमने ओपन की है उनके अंदर क्या कर देंगे, इंसर्ट कर देंगे। और फाइनली क्या कर दिया जाता है, ये जो बीज डाल दिए गए इन बीज को कवर कर दिया जाता है मिट्टी की सहायता से। वो काम भी Seed drill मशीन ही कर देती है, जैसा कि मैंने आपको अभी बताया। ओके, तो ये सारे कुछ फंक्शन होती है जो Seed drill मशीन कर देती है। होपफुली आप लोगों को यहाँ तक पचास परसेंट बातें समझ में आ गई होंगी, पचास परसेंट अभी भी कंफ्यूज कर रहा होगा आपको, तो वो चीजें आप आगे समझ जाओगे। सबसे पहले यहाँ पे बात करते हैं, ये दोनों जो हैं वो क्या है, animal drawn seed drill machine है। ये गोरू है जो, जो काफी फेमस है, गोरू के नाम से फेमस है, और ये आपके bullock drawn seed drill machine होगी। इनमें अगर आप देख पा रहे हो तो यहाँ पे आपको एक चैम्बर दिखाई दे रहा है, इसके अंदर कोई सीड टैंक नहीं रहता। यहाँ पे हाथ से आपको एनिमल से इसे ऑपरेट कर रहे हो, एनिमल इसे खींच रहा है और आपको हाथ से इसके अंदर क्या डालना पड़ेगा, बीज डालते रहना पड़ेगा। ठीक है, ये बीज इस सीड ट्यूब की सहायता से, किसके सहायता से, सीड ट्यूब की सहायता से नीचे पहुंच जाएगा। किसके अंदर, यहाँ बूट पार्ट है वहां पहुंच जाएगा, और यहाँ ये जो शोवल है वो क्या करेगा, सोइल के अंदर फरो बनाता रहेगा। इसके पीछे जो ये लगा हुआ है, जिसको अपने बोल सकते हैं लेवलर बोल सकते हैं, ये क्या करेगा, ये मिट्टी को वापस ढकेलता रहेगा उस फरो में, यानी कि जो आपने फरो बनाई है उनको फिर से बंद करता रहेगा। ओके, तो ये सारा मैकेनिज्म गोरू का रहता है। उसी तरीके से अगर मैं bullock drawn seed drill machine के बारे में बात करूं तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ऊपर यहाँ पे एक, एक टैंक दिखाई दे रहा है आपको, जिसको क्या बोलते हैं, जिसको बोलते हैं सीड टैंक।
ठीक है, इसे क्या बोलते हैं, सीड टैंक। सीड टैंक के अंदर बीज डाल दिए जाते हैं। बीज डालने के बाद में क्या रहता है, बीज डालने के बाद में जैसे जैसे, और इसे आगे एनिमल से अटैच कर दिया जाता है। एनिमल से अटैच करने के बाद में क्या होगा, एनिमल इसे आगे की तरफ खींचेगा तो ये जो बराबर में पहिए लगे हैं इनको ट्रांसपोर्ट व्हील बोलते हैं। तो ये ट्रांसपोर्ट व्हील क्या करते हैं, घूमते हैं, जो Seed drill को मूवमेंट करवाने के काम करेगा। सेकंड थिंग अगर अपने बात करेंगे तो इनमें से एक जो ट्रांसपोर्ट व्हील है उसके साथ में क्या अटैच रहते हैं, कुछ गियर्स या फिर चेन अटैच रहती है। जैसे जैसे ये राउंड रोटेटरी मोशन करेगा वैसे ये गियर्स या फिर चेन जो होंगी वो भी घूमेंगी और ये अंदर जो शाफ्ट होगा उस शाफ्ट को घुमाने पे मजबूर करेंगे। ये शाफ्ट जब घूमेगी तो घूमने के कारण इस सीड सीड टैंक के अंदर जो बीज होंगे वो बीज नीचे सीड ट्यूब की सहायता से, ठीक है, सीड कप और सीड ट्यूब की सहायता से, बूट की सहायता से, नीचे जो पार्ट होगा उसे बूट बोलते हैं, मैं बता दूंगा आपको नेक्स्ट इमेज में जहां शो हो रहा होगा, बूट की सहायता से इंसर्ट कर दिए जाएंगे सॉइल में। और वही इसी तरीके का उपकरण इसके पीछे लगा होगा जो क्या काम करेगा, फिर से इन फरों को बंद करने का काम करेगा। कुछ कुछ बातें आपको समझ में आ रही है तो भी आपका काम चल जाएगा, आप धैर्य बनाए रखिए। उसके बाद में बात करते हैं हम किसमें, ट्रैक्टर ड्रोन Seed drill के बारे में। ठीक है, तो ट्रैक्टर ड्रोन Seed drill में वही है, थ्री हिच पॉइंट है, थ्री हिच पॉइंट से कनेक्ट हो जाएगा। यहाँ पे आप देख पा रहे हो ये शोवल है, ठीक है, ये शू नहीं है, ये शोवल है। शू के ऊपर शेयर अटैच रहता है। शोवल और शू में डिफरेंस होपफुली आप समझते हो। शोवल देखा जाता है कल्टीवेटर में और शू देखा जाता है प्लाऊ में। ठीक है, तो ये आपके सामने क्या रह गया, ये आपके सामने रह गया शोवल। उसके बाद में अगर बात करेंगे अपने तो वही ऊपर आपके सामने सीड टैंक है। ठीक है, और इसी तरीके से सारा मैकेनिज्म इसमें चलता रहता है। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं अपने, यहाँ पे एक और इमेज आपको दिखा दी गई किस चीज की, Seed drill मशीन की। ठीक है, किस चीज की इमेज दिखा दी गई, Seed drill मशीन की। तो ये सबसे क्लियर इमेज है और इसमें आप अच्छे समझ पाओगे चीजों को। ये जो टैंक है वो टैंक क्या हो गया, सीड टैंक हो गया, ये हो गया आपका सीड टैंक। उसके बाद में ये आपका मेन फ्रेम हो गया सारा। ठीक है, नीचे की बात करेंगे तो ये आपके टाइन्स हो गए। ठीक है, इन टाइन्स के पीछे आपको एक ये एक सर्कुलर सा पार्ट दिखाई दे रहा है जिसको बोलते हैं बूट। ठीक है, इसे क्या बोलते हैं, बूट, जो आपको यहाँ भी दिखाई दे रहा होगा पीछे। ठीक है, और अगर बात करेंगे तो ये आपके क्या हो गए, ये आपके हो गए शोवल। ठीक है, उसके बाद में ये आपका व्हील हो गया। अब इस व्हील का क्या काम है, जैसे जैसे आपके Seed drill को, ये आपके हिच पॉइंट हो गए, ट्रैक्टर से माउंटेड होगा इन तीनों पॉइंट से, जैसे जैसे ट्रैक्टर को आगे की तरफ खींचा जाएगा तो Seed drill मशीन भी उसके साथ साथ पीछे की तरफ आएगी। तो ये ट्रांसपोर्ट व्हील क्या करेगा, मूवमेंट करेगा। अब ट्रांसपोर्ट व्हील के अगर आप बिल्कुल पीछे की साइड में देखोगे तो आपको यहाँ से एक चेन दिखाई दे रही है। ठीक है, जो चेन ऊपर की तरफ जा रही है। ठीक है, तो ये व्हील रोटेट करेगा तो व्हील के रोटेट करने से चेन भी रोटेट करेगी, और चेन के रोटेट करने से क्या होगा, ऊपर यहाँ पर इस पॉइंट पर जा करके एक शाफ्ट लगी हुई है पूरे इसके अंदर, पूरे इसके अंदर क्या लगी हुई है, एक शाफ्ट लगी हुई है, उस शाफ्ट पे सीड मीटरिंग मैकेनिज्म डिवाइसेस लगे हुए हैं। क्या लगे हुए हैं? Seed metering। अब देखो मीटरिंग वर्ड यूज कर रहा हूँ, ठीक है, सीड मीटरिंग डिवाइसेस लगे हुए हैं। Seed metering mechanism different different type के होते हैं, सबके बारे में अपने सबके बारे में तो नहीं, उनमें से कुछ इंपॉर्टेंट है उनके बारे में अपने थोड़ी बात करेंगे। तो ये सीड मीटरिंग मैकेनिज्म लगे रहेंगे। सीड मीटरिंग मैकेनिज्म में मूवमेंट होगी तो उनमें मूवमेंट होने के कारण क्या होगा, जैसे जैसे जितनी मात्रा में ये व्हील रोटेट करेगा उतनी मात्रा में ये आपकी चेन रोटेट करेगी, जितनी मात्रा में चेन या जितनी स्पीड से चेन रोटेट करेगी उतनी मात्रा में ही बीज सीड टैंक से इस भाग की सहायता से बाहर निकाला जाएगा और इनके नीचे लगा दी जाती है सीड ट्यूब जो फाइनली बूट पार्ट में अटैच हो जाती है। तो यहाँ से जो बीज निकलेगा वो बीज आपके आ, सीड ट्यूब की सहायता से कहाँ पहुंच पहुंच जाएगा, बूट में। बूट बिल्कुल शोवल के पीछे अटैच होगा, शोवल जो आपके बनाएगा फरो, उस फरो के अंदर बीज को इंसर्ट कर दिया जाएगा। ओके, ये पर्टिकुलर मॉडल में कोई फरो क्लोजिंग मैकेनिज्म नहीं लगा हुआ, लेकिन लोग क्या करते हैं इनके पीछे अटैच कर लेते हैं किस चीज़ को, लेवलर को, ठीक है। जैसा कि अपने कल पढ़ा था कि लेवलर को इनके पीछे अटैच कर लेते हैं, जिसकी सहायता से क्या होता है, जो फरो बनती है वो एक ही ऑपरेशन में बंद कर दी जाती है। आजकल जो इम्प्रूव्ड आती है उनके अंदर आने लगी सारी चीज़ें। ओके, तो ये इनका मैकेनिज्म रहता है। अब यहाँ पे आपको जो चीज़ समझने वाली है वो चीज़ ये समझने वाली है कि ये सीड टैंक जो हो गया ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है। बस ये मानो यही चीज़ है आपके Seed drill मशीन में जो समझने वाली है। उसके अलावा तो Seed drill मशीन में होना ही क्या है, इजी चीज़ें हैं सारी। तो यहाँ अगर बात करेंगे तो ये जो सीड टैंक है, अब सपोज करो कि मेरे पास क्या है, मेरे पास एक बस टैंक है, उस टैंक के अंदर मैंने डाल दिया, ठीक है, उस टैंक के अंदर मैंने कोई भी मटेरियल डाल दिया। तो अब मैंने उसको हाइट पे प्लेस कर दिया और उसके बिल्कुल नीचे वाले हिस्से में मैंने छेद कर दिया। तो अब ये Seed drill यहाँ पे खड़ी है, ये ऑपरेट नहीं कर रही, ये यहाँ पे खड़ी है। लेकिन अगर बिल्कुल कोई मैं बीच में कोई बैरियर लगा ही नहीं रहा तो ये खड़ी खड़ी से ही तो बीज नीचे गिरता रहेगा ना, ठीक है, यहीं से बीज नीचे गिरता रहेगा। और फिर ये क्या गारंटी है, हो सकता है ये ब्लॉक हो जाए और इससे बहुत ज़्यादा मात्रा में बीज गिर जाए, इससे बहुत कम मात्रा में बीज गिरे, तो वो भी प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। तो इन सारी चीज़ों को रोकने के लिए, ठीक है, इन सारी चीज़ों को कैसे रोकेंगे कि जब ये ट्रांसपोर्ट व्हील मूवमेंट करेगा केवल तभी यहाँ से बीज नीचे आएगा और कितनी मात्रा में आएगा उसको एडजस्ट करने के लिए भी हमारे पास लीवर उपलब्ध होगा, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों को मैनेज करने के लिए सीड मीटरिंग डिवाइसेस या सीड मीटरिंग मैकेनिज्म लगाए जाते हैं किसी भी Seed drill मशीन में, जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट होते हैं किसी भी Seed drill मशीन का। तो होपफुली आपको इतनी चीज़ें समझ में आ गई है। अगर यहाँ तक आपको चीज़ें समझ में आ गई है तो मेरे को कंफर्मेशन दीजिए। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट बात करते हैं Seed cum fertilizer drill के बारे में। तो इस पे जाने से पहले मैं आपको कुछ चीज़ें बताता हूँ, वो चीज़ें आप समझना। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो मैं बोलना चाहूँगा वो ये बोलना चाहूँगा कि आवश्यकता ही आविष्कार की जननी होती है।
अब इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि जो अपन बोल देते हैं कि इंडियन बहुत जुगाड़ू होते हैं, वो हर चीज़ का जुगाड़ कर लेते हैं। तो ये जुगाड़ को ना बहुत ही गलत तरीके से देखा जाता है, लेकिन एक्चुअली में जुगाड़ है क्या? एक्चुअली में जुगाड़ ये है कि मेरे मेरे को किसी चीज़ की ज़रूरत है, मेरे पास वो चीज़ उपलब्ध नहीं हो पा रही, तो मैंने क्या कर लिया, मेरे पास जितने भी उपलब्ध संसाधन थे उन सभी संसाधनों का मैंने इस प्रकार से प्रयोग किया कि मेरा काम निकल गया। ठीक है, हो सकता है वो जो मैंने उपयोग करके जो भी मशीन बनाई है, जो भी उपकरण बनाया, वो दिखने में उतना अट्रैक्टिव ना हो, दिखने में उतना सुंदर ना हो, इसलिए हम उसे जुगाड़ बोल देते हैं और उसे बहुत ही हीन भावना से देखते हैं। परंतु ऐसा नहीं करना चाहिए। आवश्यकता ही आविष्कार की जननी होती है। जब जब आपको किसी चीज़ की ज़रूरत होगी, आपके पास वो नहीं होगी, तो आप मैनेज कर लेते हो। ठीक है, आप कोई ना कोई रास्ते निकाल लेते हो। उसी तरीके से यहाँ पे देखिए, मैं आपको सिंपल समझा देता हूँ Seed drill के बारे में। सबसे पहले Seed drill मशीन बना ली। अब Seed drill मशीन बना ली तो हमारे क्या क्या काम आसान हो गए। हमारे सबसे पहले काम तो ये आसान हो गया कि एक लाइन से दूसरी लाइन की दूरी जो थी वो फिक्स होगी, अब हमें कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही। दूसरी चीज़ हमारी फिक्स होगी कि हाँ, हम यूनिफॉर्म डेप्थ पे बीज को डाल रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही। तीसरी चीज़ हमारी क्या सॉल्व होगी कि कितनी मात्रा में बीज को डालना है, वो भी Seed metering mechanism लगाने के कारण हमारा काम आसान हो गया। तो ये सारी हमारी प्रॉब्लम सॉल्व होगी। लेकिन अब उसके बाद में मेरे जैसा कोई आया, उसने कहा कि साहब आप आप क्योंकि आपने फिजियोलॉजी पढ़ रखी है और सॉइल साइंस भी पढ़ रखी है और एग्रोनॉमी भी आप लोगों ने पढ़ रखी है, तो आप लोगों को इस चीज़ के बारे में पता है कि जो फॉस्फोरस और पोटेशियम होते हैं, ठीक है, ये मैक्रोन्यूट्रिएंट होते हैं और ये प्लांट की ग्रोथ के लिए, और स्पेशली इनमें से अगर बोला जाए तो फॉस्फोरस जो है वो प्लांट की रूट ग्रोथ के लिए बहुत रिस्पॉन्सिबल रहता है। और फॉस्फोरस देने के लिए मैं कौन सा फर्टिलाइजर यूज करता हूँ जनरली, तो वो हो जाएगा आपका डी ए पी। ठीक है, डी ए पी हम फॉस्फोरस देने के लिए सामान्य तौर पर यूज करते हैं। ठीक है, डी ए पी में नाइट्रोजन भी रहता है। लेकिन अगर मैं बात करूं फॉस्फोरस की, तो फॉस्फोरस कैसा न्यूट्रिएंट है? ये सोइल के अंदर इमोबाइल है। सोइल के अंदर इमोबाइल होने का मतलब क्या है कि ये सोइल में हिल डुल नहीं सकता। प्लांट में तो ये मोबाइल है, लेकिन सोइल के अंदर ये इमोबाइल है। लास्ट टू लास्ट सेमेस्टर में जब मैंने आपको ये चीज़ पढ़ाई थी तो मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था कि जैसे बात करूँ मैं अपनी, ठीक है, तो मैं अपने घर में इमोबाइल हो जाता हूँ क्योंकि मेरे घर में मेरे पे किसका वर्चस्व होगा, मेरे फादर का। लेकिन कॉलेज में आकर के मैं मोबाइल हो जाता हूँ क्योंकि कॉलेज में आप लोगों पे किसका वर्चस्व है, मेरा। बात समझ में आई ना? तो वही चीज़ है, इमोबाइल का मतलब क्या हो गया कि आप आपकी गतिशीलता नहीं है, आप एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा सकते। तो इसका फायदा नुकसान क्या होगा कि अगर मैंने डी ए पी को कहाँ पे डाल दिया, मैंने डी ए पी को डाल दिया फील्ड में ऊपर, यानी ऊपर से छिड़काव मैंने डी ए पी का कर दिया, तो इसमें जो फॉस्फोरस होगा वो फॉस्फोरस कभी भी आपकी जड़ों के पास में नहीं पहुंच पाएगा। क्यों नहीं पहुंच पाएगा? क्योंकि फॉस्फोरस सोइल के अंदर इमोबाइल रहता है। इसलिए अब मेरी की आवश्यकता क्या बन गई, मेरी आवश्यकता बन गई कि मुझे क्या करना है, मुझे डी ए पी को देना तो सोइल में ही है। अब मेरे पास ऑप्शन था कि मैं डी ए पी का छिड़काव कर देता हूँ और उसके बाद मैं प्लोइंग कर देता हूँ, मेरे पास ये ऑप्शन था। पर फिर मैंने सोचा कि नहीं यार, फिर डी ए पी मेरा वेस्ट हो गया तो ठीक है। फिर आवश्यकता ही आविष्कार की जरूरत थी, इस चीज़ की आवश्यकता हमें पड़ी तो हमने क्या बना दी, इस चीज़ को मॉडिफाई करके बना दिया Seed drill cum ferti seed cum ferti drill, drill यानी सीड कम फर्टी ड्रिल, यानी ये क्या काम करेगी, ये हमारे बीज भी दे देगी और फर्टिलाइजर भी दोनों दे देगी। अब यहाँ पे फिर से मेरे सामने प्रॉब्लम आ गई। क्या प्रॉब्लम आ गई कि मैंने क्या किया, मेरे पास एक ही टैंक था, ठीक है, जो मैंने आपको अभी Seed drill दिखाई थी उसके अंदर एक ही टैंक था। उस एक टैंक के अंदर मैंने बीज और आपके डी ए पी को मिक्स कर दिया और मिक्स करके मैंने सोचा कि चलो ठीक है अब अपना काम चल जाएगा। तो उसके साथ मेरे साथ क्या दिक्कत आई, एक दिक्कत तो ये आई कि कहीं तो बीज अकेला गिर गया, डी ए पी नहीं गिरी, क्योंकि इस दोनों में Seed metering mechanism जो था उसने केवल डी ए पी को जाने दिया, बीज को नहीं जाने दिया। दूसरा, चलो मान लिया मैंने थोड़ा सा उसका लेवल बढ़ा दिया और लेवल बढ़ाने से क्या कर दिया, बीज और डी ए पी दोनों को गिरना किसी तरीके से मैंने पॉसिबल कर लिया। तो पॉसिबल करने के बाद में प्रॉब्लम ये आई कि जैसे ही आपका बीज जर्मिनेट हुआ, बीज के जर्मिनेट होते ही उसके पास इतनी मात्रा में केमिकल था कि वो उस केमिकल के कारण क्या हो गया, वहाँ पे हाइपरप्लेजिया हो गया। सॉरी, हाइपरप्लेजिया नहीं बोलना चाह रहा, मैं बोलना चाह रहा हूँ कि बाहर कंसंट्रेशन ज़्यादा हो गई, अंदर कंसंट्रेशन कम हो गई, तो वहाँ पे क्या हो गया, ओस्मोसिस हो गया और ओस्मोसिस के कारण आपका पौधा नष्ट हो गया। तो हमारे सामने फिर ये दिक्कत आने लग गई। हमने कहा सर कि रूट के लिए इम्पोर्टेंट तो है, लेकिन अब क्या करें, अब प्रॉब्लम ये आ रही है। तो फिर से आवश्यकता आविष्कार की जर्नी, तो हमने क्या कर दिया, जो सीड कम फर्टी ड्रिल बनाई उसके अंदर दो टैंक बना दिए। दो टैंक में एक टैंक तो हमने रख दिया बीज का और दूसरा टैंक हमने रख दिया फर्टिलाइजर का। क्लियर। अब हमें ये चीज़ थी कि फर्टिलाइजर कब चाहिए और कब नहीं चाहिए। फर्टिलाइजर जड़ों के लिए चाहिए। जो डी ए पी है उसमें मेनली हमें फॉस्फोरस मिल रही है, क्योंकि नाइट्रोजन तो हम यूरिया तो ऊपर से छिड़कते ही हैं, यूरिया में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, क्योंकि यूरिया जो है वो नाइट्रोजन है और नाइट्रोजन क्या करती है, सोइल के अंदर मोबाइल रहती है, तो उसमें तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं आ रही थी। प्रॉब्लम फॉस्फोरस की थी और हमने फॉस्फोरस की प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए ये स्टेप फॉलो किए थे। अब हमें दिक्कत क्या आ रही है कि हम बीज को ऊपर रखें, नीचे रखें, कहाँ रखें, क्योंकि प्रॉब्लम अब ये है ना कि बीज और फर्टिलाइजर दोनों को एक जगह पे नहीं डालना, वरना जो सीडलिंग होगा वो सीडलिंग बाहर कंसंट्रेशन, फर्टिलाइजर की कंसंट्रेशन ज़्यादा होने के कारण ऑस्मोसिस करेगा और हमारा पौधा नष्ट हो जाएगा। ठीक है, तो ये जो प्रॉब्लम रहेगी वो प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए हमने क्या किया कि जो बूट थे, अब बूट होपफुली आप समझते हो कि जो सीड ट्यूब के नीचे वाला हिस्सा जो रहेगा, जो लोहे का हिस्सा रहता है जो फाइनली गिराता है बीज को सोइल में, उनकी पोजीशन थोड़ी सी चेंज कर दी और हमने पोजीशन को कुछ इस तरीके से सेट कर दिया कि बीज है वो तो सोइल में थोड़ा सा ऊपर गिरेगा और जो फर्टिलाइजर है वो सोइल में थोड़ा सा नीचे गिरेगी, ताकि ये बीज जो जर्मिनेट होगा वो जर्मिनेट होने के बाद में जड़ें जैसे ही बनी तो इन जड़ों को क्या मिल गया, थोड़ा सा नीचे जाने पे ही फॉस्फोरस मिल गया। जड़ों ने इस फॉस्फोरस को ले लिया और आपको मैंने बताया था शुरू में कि रूट ग्रोथ के लिए फॉस्फोरस बहुत नेसेसरी है। ठीक है, जड़ों की वृद्धि के लिए फॉस्फोरस बहुत लाभदायक है। तो इस तरीके से ये क्या बन गई, हमारी सीड कम फर्टी ड्रिल बन गई, जिसके अंदर हमने दो टैंक लगाए। अब दो टैंक लगाए तो दोनों टैंक में हमें Seed metering mechanism लगाना पड़ेगा या मीटरिंग मैकेनिज्म लगाना पड़ेगा।
दोनों टैंक के नीचे हमें दो दो आपकी क्या लगानी पड़ेगी, सीड आपके ट्यूब लगानी पड़ेगी। एक सीड ट्यूब होगी, एक फर्टिलाइजर ट्यूब होगी। सीड ट्यूब और फर्टिलाइजर ट्यूब के बूट भी हमें दो अलग अलग रखने पड़ेंगे। फर्टिलाइजर का जो बूट होगा वो फर्टिलाइजर को बीज के नीचे डालेगा और फर्टिलाइजर से थोड़ा सा ऊपर मृदा में बीज को डाला जाएगा। तो ये हमारी फाइनल आउटपुट निकल के आ गई सीड कम फर्टी ड्रिल की। ठीक है, तो मुझे आप लोग बताइए कि जो चीज़ें मैंने आपको समझाई है अभी वो चीज़ें आपको समझ में आई है कि नहीं आई। ठीक है, तो ये हमने क्या बना दिया, सीड कम फर्टी ड्रिल बना दिया। बाद में क्या दिक्कत हुई हमारे सामने, बाद में हमने क्या पढ़ लिया, टिलेज पढ़ लिया। अब टिलेज में हमें बहुत ही पैसे लग रहे थे। अब कोई गरीब किसान है उसको ये लग रहा है कि यार टिलेज में मर जाऊंगा मैं, तो पहले मैं प्लोइंग कर रहा हूँ, ठीक है, उसके बाद आपको पता हो तो टिलेज के लिए ऑप्टिमम मॉइस्चर की रिक्वायरमेंट रहती है, तो पहले इरिगेशन भी करना जरूरी है कि पहले मैं इरिगेशन कर रहा हूँ, बाद में मैं प्लोइंग कर रहा हूँ, फिर मैं सेकेंडरी टिलेज कर रहा हूँ, फिर मैं Sowing कर रहा हूँ। ठीक है, मैंने कम से कम तीन काम तो कर ही दिए, पहले प्राइमरी टिलेज, फिर सेकेंडरी टिलेज और फिर Sowing. तो यार ये तीन काम कर रहा हूँ यार, मैं तो बर्बाद हो रहा हूँ, पैसे है ही नहीं मेरे पास इतने। तो उसके लिए हमने क्या कर दिया, और उसमें फ्यूल भी तो जल रहा है ना, आपको पता है फ्यूल क्या जलेगा, डीजल जलेगा। डीजल क्या है, एक नेचुरल रिसोर्सेज है, वैसे ही कमी आ रही है नेचुरल रिसोर्सेज की। तो हमने क्या कर दिया, अब हमने क्या कर दिया, zero till seed drill machine का निर्माण कर दिया, zero till seed drill machine का, या फिर मैं इसको बोलना चाहूँ तो यूँ बोल सकता हूँ, zero till seed cum ferti drill. यानी इसमें हमने क्या कर दिया, कुछ भी खास नहीं किया, इसमें जो शोवल हम यूज कर रहे थे या डिस्क हम यूज कर रहे थे उनकी जगह पे हमने क्या काम में लेना शुरू कर दिया, शू काम में लेना शुरू कर दिया, जिसपे क्या लगा हुआ था, शेर लगा हुआ था। अगर आप नहीं समझ रहे तो इस तरीके से समझ लीजिए कि जो सीड ड्रिल के आगे वाले या जो बॉटम पार्ट था उस बॉटम पार्ट में प्लाऊ का पार्ट ला करके फिट कर दिया, इंडिजिनस प्लाऊ का पार्ट ला करके फिट कर दिया। तो अब वो प्लोइंग भी कर रही है। जैसे अब सबसे पहले क्या कर रही है, स्टार्टिंग में प्लोइंग कर रही है, प्लोइंग के बाद में क्या डाल रही है, बीज डाल रही है, और बीज के जस्ट थोड़ा नीचे क्या डाल रही है, सीड डाल रही है, और पीछे उसके क्या है, कवरिंग मैकेनिज्म है, यानी कि फरो ओपनिंग का काम, टिलेज का काम भी हो गया, फरो ओपनिंग का काम भी हो गया, बीज को इंसर्ट करने का काम हो गया, फर्टिलाइजर को इंसर्ट करने का काम हो गया, और फाइनली आपकी किस चीज का काम हो गया, हाँ, फरो को बंद करने का भी। तो ये सारा काम किसके द्वारा कर लिया गया, जीरो टिल सीड ड्रिल के द्वारा। उसके बाद में फिर से प्रॉब्लम्स आई गई। अब प्रॉब्लम क्या आई, अब प्रॉब्लम ये आई, हाँ तो मैं क्या कह रहा था, अब उसके बाद में दिक्कत क्या आई, उसके बाद में दिक्कत आई कि ये जो zero till seed drill machine थी वो तो केवल और केवल कौन से हिस्से में काम कर रही है, वो तो केवल उस वाले पार्ट में काम कर रही है जिस पार्ट में आपके बीज को इंसर्ट किया जा रहा है। ठीक है, तो उसके बाद में एक प्रॉब्लम आ गई भैया, जैसे अपने पैडी की क्रॉप की बात कर ले तो आप सारे लोगों को पता है कि पैडी की क्रॉप के अंदर क्या चीज़ रहती है, पराली की बड़ी प्रॉब्लम रहती है। और जैसे थोड़ा सा अभी खरीफ सीजन चल रहा है तो खरीफ सीजन जैसे ही खत्म होगा तो अक्टूबर नवंबर के आसपास फिर से वो धुआं धुआं हो जाएगा चारों तरफ, और लोग किसानों को कोस रहे होंगे कि किसानों ने पंजाब या हरियाणा और राजस्थान के किसानों ने क्या किया, पराली को जलाया है और इनके जलाने के कारण एयर पॉल्यूशन हो रखा है इतना ज़्यादा, ठीक है। तो अब सरकार ने भी उस चीज़ को बैन कर दिया एक तरीके से, आपको ना पता हो तो अब सब्सिडी दी जाती है स्पेशली पराली के मैनेजमेंट के लिए, और अगर फिर भी अगर आप पराली को जला रहे हो तो आप पे केस भी हो सकता है, ठीक है। अब नियमों को सख्त कर दिया गया। तो उनसे बचने के लिए क्या किया गया, उनसे बचने के लिए यूज कर लिया गया किन चीज़ को, हैप्पी सीडर को। अब ये हैप्पी सीडर क्या बला है भाई, वही मैंने जो सिंपली आपको बोला कि आवश्यकता ही आविष्कार की जननी होती है। तो हैप्पी सीडर क्या चीज़ होगी, हैप्पी सीडर के अंदर हमने सिंपली किस चीज़ को काम में ले लिया, इतने टाइम तक हम काम में ले रहे थे किस चीज़ को, हमने प्लाऊ का थोड़ा सा हिस्सा ले लिया, हमने Seed drill का थोड़ा सा हिस्सा ले लिया, फर्टिलाइजर टैंक का हिस्सा ले लिया। अब हमने प्लाऊ व्लाऊ को तो हटा दिया और क्या कर लिया, रोटावेटर का, रोटावेटर के ऊपर हमने Seed drill और फर्टिलाइजर ड्रिल वाला काम पार्ट अटैच कर दिया। तो रोटावेटर क्या कर रहा है, रोटावेटर उसके आगे जो कुछ भी आ रहा है, घास फूस वगैरह कुछ भी आ रही है, उन सारी चीजों को क्या कर रहा है, कट कर दे रहा है, कट करके सॉइल में मिला दे रहा है। प्राइमरी टिलेज और सेकेंडरी टिलेज दोनों कर रहा है, और उनके पीछे पीछे आपकी क्या चीजें चली आ रही है, Seed drill मशीन चली आ रही है, वही सीड को थोड़ा नीचे और आपके फर्टिलाइजर को, सीड को थोड़ा ऊपर और फर्टिलाइजर को थोड़ा नीचे इंसर्ट किए जा रही है, ठीक है। तो इस तरीके से ये सारा का सारा डेवलपमेंट हुआ है। आज के टाइम में सबसे जो लेटेस्ट मशीन है वो आपके सीड कम फर्टिलाइजर ड्रिल है, सेकंड आपकी जीरो टिल फर्टी ड्रिल है, और थर्ड आपकी हैप्पी सीडर या फिर आपके क्या हो गया, रोटो सीडर आपके थर्ड इंपॉर्टेंट मशीन है आज के टाइम पे, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों को पढ़ाने से पहले, जो ये सीड कम फर्टी ड्रिल है और बाकी ये सारी चीज़ें हैं, उनको पढ़ाने से पहले मैं आपको क्या करता हूँ, एक ब्रीफ वीडियो दिखा देता हूँ। उस वीडियो की सहायता से आप अच्छे से समझ जाओगे कि एक Seed drill मशीन कैसे काम करती है। After that we will study these things. हाँ जी, तो यहाँ पे आपके सामने क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपके सामने शोवल दिखाई दे रहे हैं। अगर आप इसको थोड़ा देखेंगे तो आपको यूं लगेगा ये कल्टीवेटर ही है। और कल्टीवेटर भी कौन से टाइप का कल्टीवेटर है भाई, ये आपके स्प्रिंग वाला कल्टीवेटर है। यहाँ पे आप अच्छे से देख पा रहे हो हर एक शोवल के बराबर में कितने स्प्रिंग्स लगाए गए हैं, दो स्प्रिंग लगाए गए हैं। और स्प्रिंग का बेनिफिट क्या होगा, इस चीज में आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। कल की क्लास में जहां मैंने स्प्रिंग टूथ हैरो आपको पढ़ाया था, वहां पे स्प्रिंग का बेनिफिट मैंने आपको बता दिया। अब वो स्प्रिंग आप हैरो में लगाओ तो भी बेनिफिट वही रहेगा, Seed drill में लगाओ तो भी वही बेनिफिट रहेगा, कल्टीवेटर में लगाओ तो भी वही बेनिफिट रहेगा। प्लाऊ वगैरह में हम ये आ, नहीं लगाते आप जनरली अपने स्प्रिंग, क्यों नहीं लगाते, क्योंकि प्लाऊ का तो काम है ना भाई गहराई तक जाना और गहराई तक जाकर के ठीक करना। अगर आपकी जमीन पथरीली है, इस तरीके की आपकी जमीन हो रही है तो कोई दिक्कत नहीं, प्लाऊ की जगह आप डिस्क प्लाऊ काम में ले लो, ठीक है, उसको नहीं आएगी ऐसी प्रॉब्लम। तो उन केस में स्प्रिंग इसलिए नहीं लगता और इस केस में स्प्रिंग इसलिए लगता है। होपफुली आप समझ गए हो। अब आगे देखते हैं अपने इनके मैकेनिज्म को Seed drill मशीन के। ये एक एनिमेशन है, एनिमेशन की सहायता से आप सारे पार्ट्स को देखोगे वन बाय वन।
यहाँ पे जो साहिल आप कह रहे हो वो ये पार्ट है जो आपने कहा कि बीज ऊपर नीचे चला जाएगा, तो यहाँ पे आप बूट की पोजीशन देखिए, ठीक है। ये जो पार्ट होता है इस पार्ट को बोलते हैं बूट। एक के अंदर सीड ट्यूब आकर के इंसर्ट होगी और दूसरे के अंदर क्या आकर के इंसर्ट होगी, फर्टिलाइजर ट्यूब आकर के इंसर्ट होगी। बूट की पोजीशन को हम एडजस्ट करते हैं हमेशा। नेक्स्ट देखिए, स्प्रिंग क्यों लगे गए हैं, स्प्रिंग का काम क्या होगा, होपफुली आप ये सारी चीजें समझते हो अच्छे से। बहुत अच्छा एनिमेशन है ये, इसमें आपके Seed drill से रिलेटेड सारे डाउट कंप्लीट हो जाएंगे। ये जो पार्ट है इन पार्ट को बोला जाता है बूट। अब इसके बाद में ऊपर क्या आ गया, मेन फ्रेम आ गया, ठीक है, जिसके ऊपर सारा का सारा मैकेनिज्म फिट रहेगा, मेन फ्रेम। पीछे की तरफ अगर आप देख रहे हो तो पीछे की तरफ आपको एक ब्लेड लेवलर दिखाई दे रहा है, जिसका काम क्या होगा, जिसका काम केवल और केवल फरो को क्लोज करने का होगा। अलग अलग Seed drill मशीन में अलग अलग प्रकार के फरो क्लोजिंग मैकेनिज्म लगे रहते हैं, कोई जरूरी नहीं यही प्रकार के लगे रहे, लेकिन आपको कंसेप्ट समझना है कि हाँ बंद करने का काम इस तरीके से किया जाता है, तो बस वही है जनरली, कुछ इसमें रॉकेट साइंस नहीं है। आगे आपको दिखाई दे रहे होंगे three hitch point, three hitch point के ऊपर जो पार्ट आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, उनमें आपको दो सेक्शन दिखाई दे रहे होंगे। नंबर वन सेक्शन आपको ये इतना पार्ट है वो हो गया, और नंबर टू सेक्शन आपका ये पार्ट हो गया, ठीक है। इनमें से एक पार्ट जो होगा वो पार्ट होगा Seed drill सीड के लिए, और दूसरा पार्ट किस चीज के लिए होगा, दूसरा पार्ट होगा आपके फर्टिलाइजर टैंक के लिए। यहाँ पे जो आपको ऑरेंज कलर के अंदर पार्ट दिखाई दे रहा है उनको क्या बोलते हैं, उनको बोलते हैं सीड कप। क्या चीज बोलते हैं उनको, सीड कप। हम जब सीड टैंक के अंदर बीज को भर देते हैं तो सीड टैंक के अंदर ऐसी कोई व्यवस्था आपको देखने को नहीं मिलेगी। सीड टैंक से बीज कहाँ पे आ जाता है, सीड कप्स के अंदर आ जाता है। सीड कप के अंदर वो Seed metering मैकेनिज्म लगा रहेगा जो फाइनली इसे कहाँ भेजने का काम करेगा, सीड ट्यूब में भेजने का काम करेगा। सीड ट्यूब से ये कहाँ चला जाएगा, फाइनली बूट के माध्यम से सोइल में इंसर्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो इनको देखिए आप, सीड कप्स के बीच में अगर आप देख रहे हो तो आपको फिर से एक और पार्ट दिखाई दे रहा है। उस पार्ट के अंदर आप देखोगे तो आपको चौकोर छिद्र दिखाई दे रहे हैं। उन चौकोर छिद्र के अंदर एक शाफ्ट लगी रहती है, चौकोर, ठीक है, स्क्वायर शेप शाफ्ट लगी रहती है। वो स्क्वायर शेप शाफ्ट रोटेट की जाती है ट्रांसपोर्ट व्हील की सहायता से। वो शाफ्ट रोटेट होगी तो इनके बीच में बेरिंग लगे रहते हैं, वो बेरिंग भी रोटेट होंगे और वो किस प्रकार से आपके बीज को नियंत्रित करेंगे वो चीज भी हम आगे देख लेते हैं।
अब यहाँ पे ये जो आपको दिखाई दे रहे हैं वो है सीड कप्स। इन सीड कप्स के नीचे क्या अटैच करती है, वैसे तो पूरा पार्ट ही सीड कप कहलाया जाता है, लेकिन जो बीज फाइनली जाएगा वो केवल और केवल इस इस भाग से आगे सीड ट्यूब के अंदर इंसर्ट किया जाएगा और यहाँ पे कितनी मात्रा में बीज पहुंचेगा वो चीज निर्धारित करता है सीड मीटरिंग मैकेनिज्म, जो कहाँ लगा रहता है। जो ये बीच में आप पार्ट देख रहे हो इस पार्ट में वो सीड मीटरिंग मैकेनिज्म लगा रहता है। ठीक है, आपको ऊपर यहाँ पे जो डंडे से दिखाई दे रहे हैं इनके बीच में क्या लगा रहेगा, सीड मीटरिंग मैकेनिज्म लगा रहेगा। किस तरीके से लगा रहेगा आप देख लीजिए। अब यहाँ पे क्या लग गई, सीड ट्यूब्स लग गई। आप अगर नोटिस करोगे तो एक पीछे वाले टैंक में लगी है और आगे बाकी आगे वाले टैंक में लगी है, और यहाँ से एक प्रत्येक जो आपके शेर या शोवल होगा उसके अंदर एक आगे वाले टैंक से और एक पीछे वाले टैंक से आ रही होगी। ठीक है, एक फर्टिलाइजर देने का काम करेगी और एक सीड देने का काम करेगी। यहाँ पे अब क्या लगा दिया गया, ट्रांसपोर्ट व्हील लगा दिया गया। ट्रांसपोर्ट व्हील के साथ में एक चेन लगा दी गई, जो चेन क्या करेगा, इस गियर को घुमाने का काम करेगा और ये गियर फर्दर किस चीज को मूवमेंट करवाने का काम करेगा, ये गियर फर्दर मूवमेंट करवाने का काम करेगा ऊपर वाले पार्ट को। अब यहाँ पे जो चीज आप देख रहे हो, जो चौकोर शाफ्ट मैंने आपको पहले बताई थी, केवल उतनी चीजें ट्रांसपोर्ट व्हील वाला पार्ट या फिर मैं बोलना चाहूँ सीड मीटरिंग मैकेनिज्म को शो किया गया है यहाँ पे कि केवल सीड मीटरिंग मैकेनिज्म किस तरीके से कार्य करता है। ट्रांसपोर्ट व्हील रोटेट करेगा तो ट्रांसपोर्ट व्हील के रोटेट करने से चेन रोटेट करेगी, चेन के रोटेट करने से ये आपके चौकोर शाफ्ट है वो चौकोर शाफ्ट रोटेट करेगी, और चौकोर शाफ्ट के रोटेट करने से उसके ऊपर जो ये गियर शेप लगा रखे हैं वो रोटेट करेंगे, और उनके बीच में जो उनके जो टूथ है या जो दांते हैं उन दांतों के बीच में जितना स्पेस होगा केवल एक बार घूमने पे उतना ही मात्रा में बीज आगे ट्रांसफर किया जाएगा। किस चीज को, सीड कप को, और उतना ही बीज कहाँ पे पहुंचेगा आपके फाइनली सीड ट्यूब में। बात समझ में आई ना? वरना तो वो खड़ा खड़ा अगर यूं ही रहेगा तो यूं ही रहने की वजह से तो सारा का सारा सीड नीचे डलता ही रहेगा। उसको कोई तो चीज होनी चाहिए जो रोके, जो निर्धारित करे कि कितनी मात्रा में बीज जाना है और कितनी मात्रा में फर्टिलाइजर जाना है। ये पार्ट लग गए, ये पार्ट डायरेक्टली अटैच रहते हैं किस चीज से, आपके फर्टिलाइजर टैंक या फिर सीड टैंक से। इनके ऊपर क्या लग गया भाई, इनके ऊपर फाइनली लग गया आपका फर्टिलाइजर टैंक और आपका क्या लग गया, सीड टैंक। फर्टिलाइजर टैंक में आपको जनरली इसी तरीके के छिद्र देखने को मिलते हैं। ये छिद्रों में जो जितनी मात्रा में बीज जाता है उतनी मात्रा में बीज आपका नीचे नहीं पहुंचता, क्योंकि आपको पता है कि इसके नीचे ही तो क्या लगा रहेगा, सीड मीटरिंग मैकेनिज्म। वो सीड मीटरिंग मैकेनिज्म निर्धारित करेगा कि कितनी मात्रा में बीज को नीचे जाना है, कितनी मात्रा में बीज को रुकना है। ओके, तो ये आपका सारा का सारा मैकेनिज्म रह गया Seed drill मशीन का। होपफुली आप सारे लोगों को ये समझ में आया होगा। हाँ जी, तो अब फिर से यहाँ पे लौट के आते हैं कि सीड कम फर्टिलाइजर ड्रिल क्या होती है। तो वही चीज़ है कि सीड ड्रिल के साथ में हमने क्या कर दिया, फर्टिलाइजर ड्रॉपिंग अटैचमेंट को अटैच कर दिया, तो उसे seed seed cum ferti drill हमने बोल दिया। जैसे आपके पास जो भी बैंक का कार्ड है वो कार्ड कैसा रहता है, A T M cum debit card रहता है। वो ए टी एम कार्ड का मतलब क्या होगा कि वो कार्ड जो आपको किसी भी ए टी एम मशीन से पैसा विड्रॉल करवाने की परमिशन दे, और डेबिट कार्ड आपके जो भी आप ऑनलाइन यूज करते हो कार्ड को, ठीक है, ऑनलाइन शॉपिंग के लिए, ऑनलाइन पैसे ट्रांसफर करने के लिए आप जिस कार्ड को यूज करते हो वो डेबिट कार्ड होता है। लेकिन आजकल बैंक्स दोनों कार्ड एक में देने लग गए, उसको बोलते हैं A T M cum debit card. कभी देखना आपने कार्ड पे, वहां पे लिखा होगा A T M cum debit card. Okay, तो उसी तरीके से ये भी क्या हो गया, सीड कम फर्टी ड्रिल, यानी कि सीड ड्रिल कम है और फर्टी ड्रिल ज्यादा है, या फिर फर्टी ड्रिल कम है सीड ड्रिल का ज्यादा है, यानी कि दो काम एक साथ कर रही है। ओके, उसके बाद में क्या है कि यही चीजें हैं। काम की बात करेंगे तो वही काम है, सीड और फर्टिलाइजर को सेपरेट कंपार्टमेंट में कैरी करना, ठीक है। उनके अलावा यूनिफॉर्म डेप्थ पे लेना। मीटर का मतलब होपफुली अब आप समझ गए हो कि कितनी मात्रा में बीज और फर्टिलाइजर को रिलीज करना है, वो डिपॉजिट करना है इन्हें सीड और फर्टिलाइजर को फरो के अंदर और कवर कर देना बाद में इनको, ठीक है। तो वो सारे सारे सेम काम है, बस इसके अंदर हमने क्या कर दिया, फर्टिलाइजर टैंक एक अलग से अटैच कर दिया। यहाँ पे आप देख पा रहे हो ये सीड टैंक है, फर्टिलाइजर टैंक है। जो ये प्रकार की जो सीड ड्रिल मशीन है वो कैसी मशीन है, डिस्क यूज किया गया है इसके बॉटम में, शोवल या शू की जगह डिस्क यूज किया गया है। डिस्क क्या कर रही है, आगे की तरफ चल रही है, यहाँ पे फरो बना रही है, फरो में पहले बीज डाल दिया जा रहा है और उसके बाद में फर्टिलाइजर डाल दिया जा रहा है, ठीक है। पीछे चेन टाइप है जो क्या कर रही है, इसको कवर करने का काम कर रही है। ओके, यहाँ पे आप देखेंगे तो आपके सामने एनिमल ड्रोन, ठीक है, animal drone seed cum ferti drill दिखाई दे रही है। वही दो कंपार्टमेंट है, वही ट्रांसपोर्ट व्हील है, वही आपके सामने सारे के सारे चेन्स हैं, वही आपके पास में टाइमिंग गियर्स हैं, और इनकी सहायता से पर्याप्त मात्रा में जितनी आवश्यकता है उतनी मात्रा में फीड ट्यूब और फर्टी ट्यूब की सहायता से बीज और फर्टिलाइजर को इंसर्ट कर दिया जाता है सोइल में एक निश्चित गहराई पे। Tractor drawn seed seed cum ferti drill आपके सामने है। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो पीछे की तरफ आपको कुछ पार्ट और दिखाई दे रहे हैं। इन पार्ट का काम क्या होगा, फरो को बंद कर देने का। वहां पे फरो को बंद करने के लिए हमने पूरी की पूरी ब्लेड हैरो का यूज कर लिया था। यहाँ पे किस चीज को काम में ले लिया, केवल हमने छोटी छोटी अटैचमेंट लगा दी है जो क्या काम करेंगे, फरो को बंद करने का काम करेंगे। बाकी मैकेनिज्म वही सारा सेम है। होपफुली आपको सारी चीजें समझ में ऑलरेडी आ चुकी है।
नेक्स्ट बात करते हैं अपने Seed drill के कंपोनेंट्स के बारे में। तो एक होता है frame, seed seed box. Frame आप समझते हो, मेन फ्रेम जिसपे सारी चीजें लगी रहेंगी। Seed box आप समझ गए। Seed metering mechanism आप समझते हो, लेकिन यहाँ पे आप दो तीन टाइप के Seed metering mechanism को स्टडी करेंगे अपने। फरो ओपनर्स आप समझते हो, फरो ओपनर्स आपके शोवल हो सकते हैं, शू हो सकते हैं या फिर डिस्क हो सकते हैं। Covering डिवाइसेस की बात करेंगे तो Covering डिवाइसेस क्या लग गया, पीछे आपने जो ब्लेड देखी वो भी Covering डिवाइसेस था, और इस इमेज में जो ये पार्ट मैंने आपको बताया वो भी क्या है, Covering डिवाइसेस ही है। Transport व्हील आप समझ चुके हो, इसको ट्रांसपोर्ट व्हील इसलिए बोलते हैं कि जब ये व्हील कुछ आ, कुछ Seed drill मशीन ऐसी होती है जिनके अंदर थोड़े से सपाट या गोलाकार बना दिए जाते हैं इनको, जो अपने रोड पे इनको ट्रांसपोर्ट करने के काम में भी इनको ले सकते हैं। आयरन व्हील लगा दिए जाते हैं तो उनको ट्रांसपोर्ट के काम में भी लिया जा सकता है। और सिमिलरली वो क्या काम करते हैं, आपके गियरिंग उसका भी काम कर देते हैं, शाफ्ट को चलाने के लिए भी काम कर देते हैं। सबसे पहले फ्रेम की बात करेंगे तो आयरन का बना होगा, सभी प्रकार का लोड ये सहन कर सके इतना मजबूत होगा। सीड बॉक्स की बात करें तो माइल्ड स्टील शीट का ये बना होगा, जिसके अंदर क्या होगा, एक स्मॉल एगिटेटर लगाया जाता है। ये एगिटेटर का काम क्या रहता है भाई, वो आप आगे समझ जाओगे क्या होता है एगिटेटर। यहाँ पे मैं आपको बताऊंगा तो बताने से आप नहीं समझोगे, क्योंकि जो चीज़ दिखाने से समझाई जाती है ना वो ज़्यादा इफेक्टिव रहती है। सीड बॉक्स में बात करेंगे तो इसका काम क्या होगा एगिटेटर का, क्लोगिंग को प्रिवेंट कराएंगे। क्लोगिंग का मतलब क्या होता है, जमाव हो जाना या रुक जाना, ठीक है। अब ये क्या होता है एगिटेटर, सीड बॉक्स के अंदर क्लोगिंग को किस तरीके से रोकता है वो सारी बातें करते हैं। Seed metering mechanism, तो वो Seed drill और फर्टिलाइजर डिस्ट्रीब्यूटर होता है ये, जो डिलीवर करता है सीड और फर्टिलाइजर को होपर से। अब होपर वर्ड से मैं आपको परिचित करवा देता हूँ। आपने जब वाटर कूलिंग सिस्टम पढ़ा था तो वाटर कूलिंग सिस्टम में आपने पहला पहला क्या पढ़ा था, होपर सिस्टम, ठीक है। तो होपर सिस्टम में क्या था, वो सिंगल सिलेंडर इंजन वाला जो था उसके अंदर क्या था, ऊपर एक खाली जगह सा बना दिया गया था जिसके अंदर हमने पानी डाल दिया था, होपफुली आपको याद आ रहा होगा। तो वो जो खाली स्ट्रक्चर थी उसको बोलते हैं होपर। तो जो सीड सीड टैंक है उस सीड टैंक को भी अपने होपर बोल सकते हैं, क्योंकि वो शेप सेम है और सारी की सारी चीज वो सेम है, ठीक है। तो ये सिलेक्टेड रेट से वहां से सीड को पिक करेगा और कितना सीड नीचे भेजना है उस चीज को Seed metering mechanism कहते हैं। कि the mechanism, वह मैकेनिज्म जो पिक करेगा, उठाएगा बीज को कहाँ से, सीड बॉक्स से, और डिलीवर करेगा उसे, ठीक है, कहाँ पे, सीड ट्यूब के अंदर, उसको क्या कहते हैं, Seed metering mechanism कहते हैं। डिफरेंट डिफरेंट टाइप की बात करें तो fluted roller feed type, internal double run, cup feed type, cell feed mechanism, और ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप के आपके मैकेनिज्म रहते हैं। इसमें अगर आप ध्यान रखना चाहो तो आपको एक fluted roller type feed type तो आपने पढ़ लिया, ठीक है, जो आपने एनिमेशन देखा उसके अंदर फ्लूटेड रोलर फीड टाइप ही लगा हुआ था, एक बार फिर से मैं आपको बता दूंगा। उसके अलावा इंटरनल डबल रन टाइप और कप फीड टाइप के बारे में भी आपको बेसिक इंट्रोडक्शन दे दूंगा। लेकिन अगर फीड मैकेनिज्म जो है, बाकी नहीं पढ़ेंगे इसमें क्योंकि सारे पढ़ने से कोई फायदा नहीं है। सेल फीड मैकेनिज्म जो है वो आप प्लांटर में समझ जाओगे क्या होता है, बाकी चीजों को पढ़ने से फायदा नहीं है। पिकर व्हील मैकेनिज्म जो है वो आपके जो ट्रांसप्लांटिंग के लिए यूज करते हैं उनके अंदर होता है, पैडी ट्रांसप्लांटर वगैरह में। अगर फीड मैकेनिज्म जो है वो फर्टिलाइजर टैंक में यूज किया जाता है जनरली, ये एक बात आप ध्यान में रख लेना, और बाकी सारे के सारे सीड पिकिंग मैकेनिज्म रहते हैं। उसके बाद में बात करते हैं fluted roller feed type mechanism के अंदर। तो इसके अंदर इस तरीके से सारा पार्ट रहेगा, यहाँ से बीज ऊपर से आएगा। एक चीज इस डायग्राम में आप ध्यान रखना कि इसमें होपर शो नहीं किया गया है। होपर का मतलब क्या था, सीड टैंक इसमें शो नहीं किया गया। जो आपने देखा था एक बीच में एक ब्लैक कलर का चौकोर स्ट्रक्चर थी, वो चौकोर स्ट्रक्चर होपर से कनेक्टेड थी। तो बस वो चौकोर स्ट्रक्चर के नीचे जो पार्ट था वो यहाँ पे मेंशन किया गया है सारा का सारा। तो उस चौकोर स्ट्रक्चर से बीज नीचे की तरफ आएगा। इसके अंदर क्या लगा होगा, ये ड्राइव शाफ्ट होगी। ये ड्राइव शाफ्ट किसके कारण घूमेगी, ट्रांसपोर्ट व्हील के कारण घूमेगी। ट्रांसपोर्ट व्हील कितनी स्पीड पे घूमेगा, जितनी स्पीड पे ट्रैक्टर चलेगा। तो ये घूमेगा, घूमने के कारण क्या होगा, ये रोलर इसके साथ साथ घूमेगा, और इस रोलर के साथ साथ घूमने से फाइनली जहां पे आपने देखा था कि केवल एक ही जगह पे छिद्र था, ये बीज को इस तरीके से आप देखिए, ये बीच में क्या लगा दी गई आपके वही चौकोर शाफ्ट। ये शाफ्ट जब घूमेगी तो ये रोलर भी इसके साथ साथ क्या होगा, घूमेगा। तो इनके बीच में यहाँ बीज आ गया, यहाँ बीज आ गया। ये जब घूम रहा होगा तो इन सारी साइड पे क्या करेगा, ये बीज को कहीं जाने नहीं देगा क्योंकि जगह ही नहीं है जाने के लिए। लेकिन जैसे ही यहाँ पे पहुंचेगा तो यहाँ पे पहुंचते ही इसके अंदर जो बीज होगा वो बीज गिरा दिया जाएगा किसके अंदर, उस छिद्र के अंदर। और उस छिद्र की सहायता से नीचे क्या लगा होगा, इसके सीड ट्यूब लगी होगी जो फाइनली बूट पार्ट में उसे लेकर के जाएगी। तो वही है कि यहाँ पे जितनी मात्रा में जितनी मात्रा में इस जगह पे बीज आएगा केवल उतनी मात्रा में बीज आगे की तरफ पहुंचाया जाएगा। तो इस चीज को क्या बोल दिया, fluted roller feed type seed metering mechanism. Second की बात करेंगे इंटरनल डबल रन टाइप की। तो इसके अंदर आप अच्छे तरीके से देख पा रहे हो कि ये जो पार्ट है वो पार्ट क्या है आपके, इसे बोलते हैं एगेटर, और ये आपके क्या है, होपर ही है। ठीक है, ये क्या है, एगेटर है, यानी कि इस तरीके की चीजें। और आपको बहुत सिंपल है, बहुत कॉमन चीजें हैं, ये आप देखते हो जनरली सीड मशीन्स में, सीड ड्रिल मशीन में यूं उबड़ खाबड़ सी लगी रहती है, जिसका काम क्या होगा, हलचल पैदा कर, करते रहना सीड के अंदर। ठीक है, ताकि अगर वो ब्लॉक ना हो जाए कहीं पे, वरना तो क्या होगा उन उनके बीच बीच में जो जगह होगी वो जम जम जाएगी और जमने के कारण वो बीज नीचे की तरफ जाएगा ही नहीं। लेकिन ये जो होगा ये उस सीड को जमने नहीं देगा। इस तरीके से जो उबड़ खाबड़ स्ट्रक्चर टाइप होगी उस सीड को जमने नहीं देगा। जमने नहीं देगा तो ऑब्वियस है कि नीचे कभी भी क्लोगिंग नहीं होगी उसकी। बात समझ में आई। ये जो इंटरनल डबल रन टाइप है उसके अंदर नीचे की तरफ एक प्लेट टाइप लगी रहती है, उसके अंदर आप देख रहे हो आपको अलग अलग साइज के होल्स दिखाई दे रहे हैं यहाँ पे। ठीक है, अलग अलग साइज के छिद्र दिखाई दे रहे हैं। तो ये अलग अलग साइज के छिद्र हम सेलेक्ट कर लेते हैं अपने सेलेक्ट, और यहाँ पे ये जो एक ये आप देख रहे हो इसको सेलेक्ट किया गया है, यानी कि इस टाइम इस साइज का सीड नीचे जा सकता है। तो डिफरेंट डिफरेंट साइज के सीड को यूज करने के लिए ये Internal double run type seed metering mechanism होता है। आप सेलेक्ट कर लो अपनी मर्जी से जो भी आपको यूज करना है, लीवर रखता है वो सेलेक्ट करने के लिए, और उसी प्रकार का उसी साइज का बीज नीचे की तरफ जाएगा। जो आप कह रहे हो ना, आपने एक स्टूडेंट ने सवाल किया कि आ, केवल जो Seed drill मशीन है उसी के अंदर हम क्या यूज नहीं कर सकते क्या उन चीज़ों को, कि बीज और उनको एक उसी के अंदर यूज नहीं कर सकते। तो वो देखो, मान लो आपको करना है वीट की Sowing करनी है आपको, और वीट के साथ में आप डी ए पी डाल रहे हो, तो वीट का सीड सीड साइज तो उतना बड़ा नहीं होता, लेकिन आप चाहते हो कि वीट और डी ए पी दोनों ही जाए। अगर मैंने होपर को, अगर मैंने सीड मीटरिंग मैकेनिज्म को उस लेवल पे सेट कर रखा है जिस लेवल पे केवल वीट का बीज नीचे जा पाए, तो या तो वीट का बीज नीचे गिरेगा या फिर डी ए पी नीचे गिरेगी, ठीक है, दोनों में से एक ही जाएगा। तो इस कंडीशन में मेरे को मेरे को क्या करना पड़ेगा, मेरे को इनमें से वो छिद्र सेलेक्ट करना पड़ेगा जिसमें वीट के छिद्र से, वीट के बीज से क्या हो, बड़ा साइज हो। तो बड़े साइज में हो सकता है कहीं पे दो वीट के बीज गिर जाए, और हो सकता है कहीं पे एक वीट का बीज और एक डी ए पी गिर जाए, और हो सकता है कहीं पे केवल दो डी ए पी के दाने गिरे, वीट का बीज गिरे ही ना। तो ये प्रॉब्लम रहती है आपके किसके अंदर, Seed drill मशीन में, अगर मैं मिक्स करके एक ही टैंक से काम चलाना चाह रहा हूँ तो, और उसके अंदर कहीं पे बीज की वेस्टेज होगी, यूनिफॉर्म Sowing आपकी नहीं हो पाती। और सेकंड, अगर हो भी गई यूनिफॉर्म Sowing आपकी, तो भी आपका जो डी ए पी होगा वो D A P toxic effect show करेगा किस चीज को, आपके सीडलिंग को। क्यों? क्योंकि फर्टिलाइजर है, केमिकल है, बाहर कंसंट्रेशन ज्यादा होगी, अंदर कंसंट्रेशन कम होगी, तो आपको पता है ऑस्मोसिस हो जाएगा, ठीक है। पानी सारा का सारा बाहर निकल आएगा पौधे से, और पानी बाहर निकल आएगा, फिर आपको पता ही क्या बचेगा उसमें। नेक्स्ट बात करते हैं अपने कप फीड मैकेनिज्म टाइप के, ठीक है। तो इसके अंदर क्या रहता है, यहाँ पे आप क्या देख रहे हो, होपर देख रहे हो, ठीक है। ये जो है वो होपर है जिसके अंदर आप जनरली सीड को डालते हो, इसके बीच में वही एक इस तरीके से लगा दी गई। जो अब आपने क्या पढ़ा, आपने पर्शियन व्हील पढ़ा था लेक्चर, जब हमने engineering पढ़ानी शुरू की थी तो पहले पहले लेक्चर में मैंने आपको बताया था पर्शियन व्हील के बारे में। तो पर्शियन व्हील में क्या होता था भाई, पर्शियन व्हील में वही होता था कि एक पहिया लगा देते थे, उस पहिए पे बाल्टियां बांध देते थे चारों तरफ से और उसको गोल घुमाते थे। और ये जो बाल्टियां आती थी वो बाल्टियां कहाँ से आती थी, नीचे कुएं से आती थी। ये बाल्टियां उस रस्से की सहायता से नीचे जाती, कुएं में पानी उठाती और ऊपर की तरफ आ जाती। और पर्शियन व्हील को घुमाया किसके सहायता से जाता, बैलों की सहायता से घुमाया जाता था। तो बस वही कंसेप्ट यहाँ पे है कि यहाँ पे बैलों की सहायता से नहीं घुमा रही है, जो शाफ्ट है वो शाफ्ट घूमेगी तो ये व्हील घूमेगा। इस व्हील के ऊपर छोटे छोटे कप लगे हुए हैं, तो इन कप के अंदर जितनी मात्रा में बीज आएगा वो बीज जैसे ये नीचे की तरफ जाएगा, इस इमेज में आप देखिए कि यहाँ पे मान लीजिए क्या है, ये कप है, ठीक है, और इन पे ये छोटे छोटे कप लगे हुए हैं हर जगह। और यहाँ पे कप नहीं, यहाँ पे थोड़े से दांते टाइप दिखा रखे हैं इन्होंने, लेकिन फिर भी मान लो कि इसके अंदर बीज भरे हुए हैं, तो जैसे ही ये नीचे की तरफ आएगा तो ये अपने साथ कुछ ना कुछ बीजों को अटैच कर लेगा, बीज ऊपर की तरफ ले जाया जाएगा और यहाँ पे पहुंचेगा तो ग्रेविटी के कारण बीज नीचे की तरफ गिर जाएगा, फिर से ये खाली हो जाएंगे, फिर से नीचे की तरफ जाएंगे, फिर से कुछ बीज इनमें अटक जाएगा और फिर से ग्रेविटी की वजह से सीड नीचे गिर जाएगा। जैसे आप देख रहे हो कि यहाँ पे ये उल्टे हो रहे हैं, तो उल्टे होने के कारण बीज ग्रेविटी की वजह से नीचे गिर रहा है, ठीक है। फिर से ये नीचे जाएगा, इसमें डुबकी मारेगा, डुबकी मारने से फिर से उठा लेगा। इसको आप उससे भी कंपेयर कर सकते हो, स्प्लैश टाइप लुब्रिकेशन सिस्टम था ना, उससे भी आप इसे कंपेयर कर सकते हो। उसमें भी तो ऐसा ही हो रहा था, कनेक्टिंग रोड के साथ में एक कप टाइप लगा हुआ था स्कूप टाइप लगा हुआ था वो भर रहा था ल्यूब्रिकेशन ऑयल से, ऊपर की तरफ जा रहा तो सारे में छिड़काव कर रहा था ल्यूब्रिकेशन ऑयल का। तो उनसे जो सभी आप इसे कंपेयर कर सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं फरो ओपनर के बारे में। तो फरो ओपनर आपको पता है अच्छे से जो क्या काम करेगा, फरो खोलने का काम करेगा। ये आपके हो सकते हैं डिस्क टाइप हो सकते हैं जिसमें सिंगल डिस्क या डबल डिस्क हो सकते हैं, शोवल टाइप हो सकते हैं जो अपने कल्टीवेटर में यूज करते हैं वो, शू टाइप जो अपने प्लाउ में यूज करते हैं वो, तो ये सारे हो सकते हैं। कवरिंग डिवाइसेस की बात करेंगे तो कवरिंग डिवाइसेस बहुत हो सकते हैं, जैसे पट्टा हो सकता है, चेन हो सकती है, ठीक है। आपने एक जो लाइन डायग्राम था उसमें देखा था कि चेन यूज कर रखी है, ड्रैग हो सकते हैं, पैकर्स हो सकते हैं, रोलर्स हो सकते हैं, प्रेस व्हील्स हो सकते हैं, तो ये डिफरेंट साइज के और शेप के हो सकते हैं। उसके बाद में सीड ट्यूब के बारे में बात करें तो सीड ट्यूब में मैं ज़्यादा बताऊंगा तो नहीं, वो सारी चीज़ें आप पढ़ लेना, लेकिन सीड ट्यूब आप समझते हो क्या होता है। जो ऊपर कप होगा उस कप से लेकर के और बूट पार्ट में जो सीड को पहुंचाने का काम करता है उसे सीड ट्यूब कहते हैं। एक पॉइंट मैं आपको बता देता हूँ कि इसकी मिनिमम डायमीटर, डायमीटर किसे कहते हैं, व्यास कहते हैं, कि मिनिमम जो उसकी चौड़ाई होगी सीड ट्यूब की वो कितनी होनी चाहिए, पच्चीस मिलीमीटर होनी चाहिए, कम से कम पच्चीस मिलीमीटर होगी तो उस सीड ट्यूब के अंदर भी क्लोगिंग नहीं होगी। अगर उससे भी कम आपने कर दी फिर प्रॉब्लम क्रिएट होगी वहां पे। तो ये एक नॉर्म है जिसको फुलफिल करना पड़ता है, कम से कम पच्चीस मिलीमीटर आप क्या करो, सीड ट्यूब का डायमीटर करो ही करो, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट बात करते हैं ट्रांसपोर्ट व्हील के बारे में। तो ट्रांसपोर्ट व्हील आप समझ चुके हो कि रोड पे हमें चलाने के लिए जिसे काम में लेते हैं उनको ट्रांसपोर्ट व्हील बोल दिया। ये कई बार न्यूमेटिक व्हील भी हो सकते हैं और कई बार आयरन व्हील भी हो सकते हैं। आयरन व्हील यानी कि लोहे के पहिए और न्यूमेटिक व्हील यानी रबर के पहिए जिनके अंदर हवा भरी रहती है, ठीक है। इनमें से एक जो ट्रांसपोर्ट व्हील होगा उसके साथ में क्या होगा, अटैचमेंट लगा होगा जो क्या काम करेगा, पहिए की जो गति होगी, पहिया गोल घूमेगा तो उसकी जो गति होगी वो किसे ट्रांसफर कर देगा, मीटरिंग मैकेनिज्म को कर देगा, जो आपने कहाँ पे देखा भी था, एनिमल ड्रोन मशीन में आपने देखा भी था। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे बात करते हैं जीरो टिल Seed drill के बारे में। तो यहाँ पे आपको आयरन व्हील दे दिए गए। ये आयरन व्हील जब फील्ड में मशीन आपके काम कर रही होगी उस टाइम ये आयरन व्हील किस चीज का काम कर रहे होंगे, ट्रांसपोर्ट व्हील का काम ना करके सीड मीटरिंग मैकेनिज्म को परफॉर्म करने का काम करेंगे। और रोड पे ये आयरन व्हील इसको चलने में मदद करेंगे ताकि आपके हाइड्रोलिक सिस्टम को लिफ्ट ना करना पड़े इतनी भारी मशीन को, ठीक है। बाकी वही सारी चीजें इसके अंदर क्या यूज कर लिया गया, शेड यूज कर लिए गए। तो अब ये ये हिस्से में जहां जहां ये चलेगी, इस प्रकार के टिलेज करने को स्ट्रिप टिलेज भी कहते हैं, ध्यान रखना, ठीक है, कि केवल उस हिस्से में टिलेज करना जिस हिस्से में आप बीज डाल रहे हो, उसके अतिरिक्त कहीं पर भी टिलेज नहीं हो रहा है इसमें। नेक्स्ट बात करेंगे तो ये आपके सामने हैप्पी सीडर दे दिया गया, जिसके आगे नीचे की तरफ क्या अटैच कर दिया गया, रोटावेटर। यहाँ पे जो आपको पड़ा दिखाई दे रहा है वो क्या है, पीटीओ ड्राइव है। वो क्या है, P T O drive. P T O drive tractor से कनेक्ट हो जाएगा, जो यहाँ पे ये पीटीओ बेवल है इस बेवल के अंदर आकर के फिट हो जाएगा। पीटीओ के मूवमेंट करने से आपका ये रोटावेटर मूवमेंट करेगा, रोटावेटर यहाँ पे प्राइमरी और सेकेंडरी टिलेज करेगा। इस पे इसके पीछे अगर आप देख पा रहे हो तो आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रही है फिर से वही वाली, उस स्ट्रक्चर के अंदर सीड और वो इंसर्ट कर दिए जाएंगे। और यहाँ जो मीटरिंग मैकेनिज्म होगा उसको चलाने के लिए ये आपके व्हील होगा, वो व्हील रोड सॉरी फील्ड में साथ साथ चलता रहेगा और यहाँ पे इसके चेन वगैरह उनको अंदर की तरफ इंसर्ट करके दे दिया गया। इसके पीछे की तरफ कोई फ्रो क्लोजिंग करने के लिए कोई मैकेनिज्म हम यूज कर लेंगे। तो यहाँ तक आपका Seed drill से संबंधित सारा टॉपिक कंप्लीट होता है। यहाँ तक किसी को किसी भी प्रकार का कोई डाउट हो तो बताइए। हाँ जी, तो यहाँ आपका Seed drill से संबंधित खत्म होता है। अब उसके बाद में बात करते हैं प्लांटर के बारे में। तो प्लांटर के बारे में जब बात करेंगे तो प्लांटर क्या चीज़ है। अब यहाँ पे सबसे बड़ा डिफरेंस आपको जो समझने की जरूरी है जरूरत है वो क्या है कि प्लांटर यूज किया जाता है किसके लिए, उन बीजों के लिए जो क्या हो, साइज के अंदर क्या हो, बड़े हो, और जो किसके द्वारा ना संभाले जा सके या किसके द्वारा ना, जिनकी Sowing किसके द्वारा ना करी जा सके, Seed drill के द्वारा जिनकी Sowing ना करी जा सके, ठीक है ना। तो ये चीज़ें आपको यहाँ पे समझने वाली है। नेक्स्ट अगर मैं बात करूंगा तो Seed drill के अंदर क्या था, हम कंटिन्यूअस Sowing कर रहे थे। इसके अंदर कंटिन्यूअस Sowing नहीं करेंगे, एक बीज डाल दिया, फिर थोड़े गैप पे दूसरा बीज डाल दिया, तीसरे गैप पे थोड़ा बीज डाल दिया। जैसे यहाँ पे बोल दिया गया कॉटन प्लांटर, तो अभी कॉटन लगा भी हुआ है, आप सारे लोगों को पता है कि कॉटन जो होती है उसमें स्पेसिंग हमें मेंटेन करनी पड़ती है, उसे निश्चित दूरी पर लगाना पड़ता है, एक पौधे से दूसरे पौधे की दूरी भी हमें निश्चित रखनी पड़ती है। आलू में भी वही सीन है, मेज में भी वही सीन है, ठीक है। रो टू रो और प्लांट टू प्लांट डिस्टेंस हमें मेंटेन करनी पड़ती है, इसलिए हम क्या यूज करते हैं यहाँ पे प्लांटर यूज करते हैं रेदर देन सीडर या फिर ड्रिलर। तो इसका प्लांटर का काम क्या होगा, प्लांटर का काम वही होगा, फरो को खोलने का, सीड को मीटर करने का, कितना बीज डालना है इसको भी तो पता होना चाहिए ना, लेकिन इसमें Seed metering mechanism बिल्कुल ही डिफरेंट टाइप का होगा। उसके अलावा सीड को सोइल में डालने का और फिर उसे कवर करने का, तो काम तो वही सारे हैं, लेकिन यहाँ पे यहाँ पे आकर के कुछ गड़बड़ हो जाती है। देखेंगे क्या इसमें चेंजेस हो जाती हैं। एक प्लांटर के अंदर एक होपर होगा, होपर यानी वही seed box, seed metering devices होगा, नॉकआउट अरेंजमेंट होगा, कट ऑफ मैकेनिज्म होगा, फरो ओपनर होगा और दूसरी एसेसरीज होती हैं। बात करते हैं एक प्लांटर के बारे में। मैं इस इमेज से आपको सारा समझा समझा दूंगा क्योंकि आपको ऑलरेडी सारी चीजें पहले से समझ में आई हुई है। ये आपके क्या हो गया, होपर हो गया या वो बक्सा हो गया जिसके अंदर आप बीज को रखते हो। यहाँ से बीज कहाँ चला जाएगा, नीचे इस पिकअप होपर के अंदर चला जाएगा। इस इमेज वाले, इस लाइन डायग्राम वाले आपके प्लांटर के अंदर क्या दिखा दिया गया, दो होपर दिखा दिए गए। जो आप यहाँ इमेज में देख रहे हो इसमें केवल एक ही दिखा दिया गया, उसी में आप बीज रखते हो। क्लियर। अब क्या होगा कि इसके यहाँ पे साथ में एक फैन बेल्ट टाइप लगा दिया। उस फैन बेल्ट के अंदर क्या है, छिद्र है। उस फैन बेल्ट के अंदर क्या है, छिद्र है। ये फैन बेल्ट, अब केवल इस चीज को समझना कि ये फैन बेल्ट यूं घूमता रहेगा, बात समझ में आई, यूं घूमता रहेगा। क्लियर। अब क्या है, इस फैन बेल्ट के अंदर छिद्र है और ये छिद्र क्या है, गहराई में है, उभरे हुए नहीं है छिद्र, ध्यान रखना इस चीज को। क्या होगा, जब ये फैन बेल्ट यहाँ से गुजरेगा तो ये जो बीज होगा वो बीज इस छिद्र में आकर के व्यवस्थित हो जाएगा और इन इसका आकार इतना होगा, इसका आकार इतना होगा कि केवल उसी साइज का बीज इसमें एक ही आकर के फिट हो सके, ऐसा ना हो कि तीन चार बीज आ जाए।
साइज उसी तरीके से एडजस्टेड होगा। अब ये जो बीज होगा वो बीज इसमें फिट हो गया अंदर की तरफ, क्योंकि ये गहराई में धसा हुआ होगा, ऊपर उभरा हुआ नहीं होगा, ये छिद्र धसा हुआ रहता है। इनको क्या बोलते हैं, सेल बोलते हैं, ध्यान रखना, इसको क्या बोलते हैं, सेल बोलते हैं। अगर मैं बोल बोलना चाहूँ तो सेल किस चीज को बोलते हैं भाई, सेल बोलते हैं आपके जो जेल होती है ना, उसमें जो आपका कारागृह होता है उसको भी सेल बोलते हैं, ठीक है। तो उसी तरीके से यहाँ पे ये क्या हो गया, कैद हो गया। अब यहाँ से क्या हुआ, यहाँ से खाली आया, खाली जैसे ही यहाँ पे पहुंचा उस सेल के अंदर बीज ट्रैप हो गया। अब वो सीड यहाँ से अपने साथ ले जाया गया। जब यहाँ पे पहुंच रहा था उस टाइम उसके अंदर सीड था, नीचे की तरफ पहुंचा तो ये आपके फाइनली सीड ट्यूब का ऑप्शन था, यहाँ से बीज को गिरा दिया गया। अब बात ये समझने वाली ये है कि यहाँ देखिए एक सेल से दूसरी सेल के बीच में दूरी है, ठीक है। तो यहाँ बीज पहुंचने का जो टाइम होगा वो टाइम भी डिफरेंट डिफरेंट होगा, ठीक है। उनके बीच में थोड़ा सा गैप आकर के बीज गिरेगा, तो वो जितना गैप होगा उतने गैप में ट्रैक्टर आपका थोड़ा सा आगे और मूवमेंट कर देगा और एक बीज से दूसरे बीज की दूरी आपकी निश्चित हो जाएगी। क्या होगा, सिंपल मैकेनिज्म में कुछ भी नहीं है। यहाँ से बीज आएगा, बीज पड़ा है यहाँ पे, ये आ रहा है, एक बीज को उठाया और उसको ले गया अपने साथ में, यहाँ बीज को गिरा दिया, फिर से खाली हो गया, फिर से आगे चला गया। तो बस ये सिंपल आपका मैकेनिज्म होता है एक प्लांटर के अंदर। यहाँ पे आप सेल्फ प्रोपेल्ड प्लांटर देख रहे हो, उस प्लांटर के अंदर क्या करना है, यहाँ पे बीज को डालना है। वो बीज इस चेन के अंदर आप देखोगे तो यहाँ पे ये चेन जो है वो आपको दिखाई देगी कि यूं रोटेट करके फिर से आ रही है। तो क्या होगा, इस चेन के अंदर ये आपके कप जैसे स्ट्रक्चर से लगी हुई है, लेकिन ये पूरी बहुत ज्यादा उभरी हुई नहीं है। क्यों? क्योंकि इसका काम है कि मेरे को केवल एक ही बीज को उठाना है। तो ये क्या करेगी, बीज को उठाएगी, बीज को उठा करके और नीचे आपके हॉपर के अंदर डाल दे, आपके सॉरी ओपनर के अंदर डाल देगी और वहां से सॉइल के अंदर इंसर्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। और केवल एक ही बीज को उठाएगी और इन दोनों के बीच में ये जो डिस्टेंस है, इस डिस्टेंस के कारण एक बीज से दूसरे बीज के बीच में जो टाइमिंग गैप आ जाएगा, उस टाइमिंग गैप से एक बीज से दूसरे बीज की दूरी निर्धारित हो जाएगी। अब मेरे को फटाफट से बता दीजिए आपको प्लांटर का कंसेप्ट समझ में आया है या नहीं आया। उसके बाद में आपको वही पोटैटो प्लांटर दे दिया गया, बिल्कुल सिमिलर कंसेप्ट है, कुछ भी इसमें डिफरेंट नहीं है, सारी चीजें वही है, ए टू जेड चीजें वही है, लेकिन इसमें कुछ नॉर्म्स है, आप वो पढ़ लेना कि जैसे इतने साइज के जो आलू होंगे वो आलू को अपने यूज कर सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। और बस वही चीजें सारी की सारी, जो प्लांटर का कंसेप्ट है कंप्लीटली वही कंसेप्ट इसके अंदर है। ओके, तो यहाँ आपका कंप्लीट होता है क्या चीज, Sowing Implements यहाँ पे आपके कंप्लीट होते हैं।